डॉल्फिन फुटवेयर्स बदल दे चलने का अंदाज, सर्वोकोन रखे सब कंट्रोल में। Welcome back to Face News. आज हम पहुँचे हैं दिल्ली के कैलाश नगर इलाके में, जहां पर कोविड 19 के चलते हुए जहां लोग, बहुत से डॉक्टर्स अपने अपने देश को, देश की सेवा कर रहे हैं, वहीं पर कुछ प्राइवेट क्लिनिक्स ऐसे हैं जो समाज में समाज सेवा कर रहे हैं। ऐसे ही कड़ी में हमारे साथ मौजूद हैं हमें एक डॉक्टर मिसेस खालदा हनीफ और Dr. Qamrul हमारे साथ मौजूद है। कैलाश नगर क्लिनिक में, कैलाश नगर इलाके में उन्होंने अपना क्लिनिक ओपन किया है और वो समाज सेवा कर रहे हैं। तो आइए उन्हीं से बात करते हैं, यहाँ के लोग किस किस तरीके की प्रिकॉशंस ले रहे हैं, कोविड 19 को लेकर उनके लिए कितना खौफ उनके अंदर मौजूद है। तो हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मिसेस खालदा हनीफ, तो उन, इनसे जानते हैं कि क्या-क्या यहाँ पे प्रिकॉशंस लोग यूज़ कर रहे हैं और इन्होंने अपना क्लिनिक जो खोला हुआ है यहाँ पर लॉकडाउन के बावजूद, कोरोना बीमारी जो महामारी है उसके बावजूद क्या वजह ऐसी रही है जो इन्होंने अपना क्लिनिक लोगों के लिए यहाँ पे खोल रखा है। हाँ जी, आप मुझे बताइए कि यहाँ पे लोग किस तरीके की प्रिकॉशंस को अपना रहे हैं, किस तरीके से सहूलियतें उन्हें आप दे रहे हैं?
हाँ, यहाँ जो पेशेंट आते हैं कुछ प्रिकॉशन तो खुद ही लेकर आते हैं, जैसे गर्म पानी, गर्म दूध लिया, गर्म चाय कॉफ़ी वगैरह लेते हैं। उसके बाद में जब ज़्यादा दिक्कत, हम लोग तो सिर्फ यही देखते हैं कि पेट में दर्द है, वॉमिटिंग्स हैं, इस टाइप्स की उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं। घर से हम इसी वजह से आते हैं कि इन लोगों की प्रॉब्लम सुन सकें। और यहाँ के जो हमारे कुछ फैमिली पेशेंट्स हैं तो उनको भी हम इस चीज़ का ध्यान में रखते हुए, पैसे वैसे की कोई वो नहीं है, हम लोगों को किसी के पास पैसा होता है तो वो दे भी देते हैं, कि नहीं होता है तो नहीं देते हैं, तो इसी तरह से हम उनकी ध्यान रखते हैं।
अच्छा, आप सोशल डिस्टेंसिंग की अगर हम बात करें तो आप बोल रहे हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग की सलाह आप लोगों को देते हैं, तो आप अपने क्लिनिक में सोशल डिस्टेंसिंग कैसे मेंटेन करते हैं या लोगों से किस तरीके से बात करते हैं सोशल डिस्टेंस मेंटेन?
हाँ, सोशल डिस्टेंसिंग का तो यह है कि हम पेशेंट को अपनी क्लिनिक में नहीं बुलाते हैं, अपने चैम्बर में नहीं बुलाते हैं, विंडो के बाहर ही हम पेशेंट की सिम्टम्स अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स हम ट्रीट कर रहे हैं उनको, जैसे वो सिम्टम्स बताते हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग ट्रीट कर रहे हैं, तो हम इसी तरह से करते हैं। और बाहर भी हम सोशल डिस्टेंसिंग ऐसे करते हैं कि हम लोगों ने जो डेढ़ डेढ़ फिट के वो लगा रखे हैं स्पॉट्स, तो वहीं पर ही पेशेंट को खड़ा करते हैं।
अच्छा, यहाँ लोगों में किस तरीके के पेशेंट्स यहाँ पर मौजूद आ रहे हैं कि पहले का रेशियो जो था पेशेंट्स का कितना रेशियो अब यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है?
पेशेंट तो पहले से कम है, कुछ तो खौफ की वजह से नहीं निकलते हैं, क्योंकि रास्ते में भी उनको ऐसा लगता है कि भाई सारी इन्फेक्शन वगैरह है, कोरोना का डर तो है, खौफ तो है ही लोगों में बैठा हुआ है, तो यही सोचते हुए पेशेंट कम आ रहे हैं। कोई ज़्यादा दिक्कत होती है, पेन एब्डोमन वॉमिटिंग्स वगैरह होती हैं या जिडीनेस वर्टिगो वगैरह होता है, तो उसके लिए आ जाते हैं वो लोग।
अच्छा, हमारे साथ डॉ. Qamrul भी मौजूद हैं, तो उनसे भी जानेंगे कि वो अपना कितना टाइम यहाँ पर लोगों के लिए दे रहे हैं या अपने खुद की अपनी सुरक्षा के लिए क्या प्रिकॉशंस वो खुद भी अपना रहे हैं। हाँ जी, आप मुझे बताइए कि आप किस तरीके के प्रिकॉशंस अपनाते हैं या लोगों को क्या सलाह देते हैं जरा?
जी हाँ, नॉर्मली तो यही सलाह दे रहे हैं आजकल कि लोग बाग अपने घर में रहें ज़्यादातर और गर्म पानी का इस्तेमाल करें, दूध में हल्दी वगैरह का इस्तेमाल करें और अपने घर के अंदर सैनिटाइज़र वगैरह करें। बाहर से कोई चीज़ लेकर आएँ तो उसको 12 घंटे के बाद इस्तेमाल करें। मेरा अपना सेल्फ भी इसी तरीके से है कि जब मैं यहाँ से किलिनिक से जाता हूँ तो उसके बाद में अच्छे से गार्गल वगैरह करता हूँ और शावर यूज़ करता हूँ और उसके बाद में जा कर के गर्म पानी लेता हूँ और फिर खाना वगैरह होता है मेरा। और किलिनिक पे मैं एक ही वक्त दे पा रहा हूँ अभी, इसीलिए कि ताकि लोग बाग जो गरीब हैं, हमारा पीछे झुग्गी का बस्ती है तो यहाँ पर लोगों के पास पैसे भी नहीं हैं, लॉकडाउन में फंसे हुए हैं लोग बाग, रोज़ाना के कमाने खाने वाले हैं लोग। तो इस तरीके से इन सारी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम किलिनिक खोला हुआ है हमने और लोगों की सेवा कर रहे हैं, जो इंसानियत सिखाती है, इस्लाम धर्म सिखाता है, इसको फॉलो करते हुए, इसको मेंटेन करते हुए हम इस काम को कर रहे हैं और किलिनिक खोल रहे हैं अपना।
अच्छा, लोग कितने अवेयर हैं, कितना मतलब कि डरे हुए हैं वो बात अलग है, लोग कितना अपनी सुरक्षा पर ध्यान देते हैं?
सुरक्षा पर तो आज की तारीख में 99% लोग अवेयर हैं और पूरा प्रिकॉशंस ले रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग को भी मेंटेन कर रहे हैं। जो नहीं कर पाते हम उनको समझाते हैं इंसानियत के बतौर। कहीं पर हम जा रहे हैं मार्केट में, जैसे मदर डेयरी जाना है दूध के लिए और सब्जी खरीदने के लिए जाना है, तो उसमें हम जो लोग नहीं करते उनको समझाते हैं। और बाकी नॉर्मली तो देखने में यही आया है कि सब लोग पूरी तरीके से मेंटेन कर रहे हैं और काफ़ी ध्यान में रखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन कर रहे हैं लोग।
अच्छा, ये आप मुझे बताइए कि लॉकडाउन से पहले मोस्टली लोगों को नहीं पता था, टेन परसेंट लोगों को इस बीमारी के बारे में जानकारी थी, तो उस दौरान आपने किस तरीके से लोगों को बताया कि किस तरीके से आपको इस सिचुएशन में हैंडल करना है आपको?
यही तरीका रहा है हमारा बताने का कि भाई ये बीमारी जो है एक दूसरे से आती है, तो आपको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है, हाथ नहीं मिलाना है, अपना हाथ जोड़ लीजिए, पहले नमस्कार कर लीजिए, <laughs> सलाम दुआ कर लीजिए। तो इस तरीके से हमने लोगों को समझाया है पूरे प्रॉपर वे में।
अच्छा, अब नेक्स्ट, अब जो लोग यहाँ पर आ रहे हैं पेशेंट्स वगैरह, तो उनमें किस तरीके का खौफ दिख रहा है या फिर वो उनकी बीमारी किस तरीके की, क्योंकि पहले तो लोग अपने घर पे ही करते होंगे मोस्टली, अपने जो भी छोटी मोटी बीमारियां होती है, तो वो अब क्या चीज़ देखने को मिल रही है?
बस ये है कि लोग अपनी उस खांसी वगैरह को तो कुछ बताते नहीं हैं, वो तो अपने आप ही क्योर कर लेते हैं। लेकिन और जो प्रॉब्लम होती हैं, जैसे आजकल रमज़ान चल रहा है, उसकी वजह से भी थोड़ा सा कॉन्शियस हैं लोग कि भाई रोज़ा रखना है, तो वॉमिटिंग या मोशन वगैरह, वीकनेस वगैरह का ज़्यादा ध्यान रखना है इसमें। और वैसे तो निकल ही नहीं रहे घर से, बहुत कम पेशेंट निकल रहे हैं।
अच्छा, बहुत से पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी कंडीशन थोड़ी क्रिटिकल होती है, तो आप उनको किस तरीके की सलाह देते हैं?
हम तो सिम्टोमेटिकली ट्रीट करते हैं। अगर कोई सीवियरिटी कुछ लगती है हमें, कुछ ऐसा कुछ लगता है, तो हम उनको रेफर टू हॉस्पिटल बोलते हैं कि आप हॉस्पिटल जाइए, जो जहाँ पर कोविड नाइन्टीन के पेशेंट नहीं होते हैं, कुछ ऐसे हॉस्पिटल्स हैं, तो वहाँ पर हम रेफ़र कर देते हैं।
जैसे कि आपने देखा कि हमारे साथ ही डॉक्टर मिसेस खालदा हनीफ और Dr. Qamrul, जिन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई कि लोगों के अंदर कितना खौफ है कोविड नाइन्टीन को लेकर और क्या क्या प्रिकॉशंस लोग ले रहे हैं। तो ऐसी न्यूज़ के लिए मेरे साथ देखते रहिए Face News.